जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो दोस्तों मित्रों, आप लोगों का बहुत हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है कि जो आप इस चैनल पर विजिट किए हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बिहार सेवन फेज की जो परीक्षाएं हो परीक्षाएं होने वाली है अगस्त में, उसी से रिलेटेड मैं आपको तैयारी करा तैयारी कराता हूँ, जिससे आपकी तैयारी जो है बहुत अच्छे तरीका से हो जाए। यहाँ पे आपको अच्छे कंटेंट मिलते हैं, अच्छे कंटेंट जो है अच्छे कंटेंट के प्रश्न मिलते हैं। जितने सारे प्रश्नों को कराया जाता है वह बीटीसी और एनसीईआरटी लेवल के प्रश्न होते हैं। ये बहुत अच्छे बुक होते हैं, इनसे मैं सारे प्रश्नों को कराता हूं। और बहुत सारे ऐसी किताब जो है बिहार से रिलेटेड है, उसी उसको भी मैं यहाँ पे सारे प्रश्नों को कराता हूँ। तो ये क्लास जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। इसमें साइंस के भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, कुछ इसमें जो है बिहार से संबंधित प्रश्न भी मिलेंगे, और इसमें जो करंट अफेयर्स है उसको भी इसमें शामिल किया गया है, जिससे आपकी जो तैयारी है अच्छे तरीका से हो सके। ओके, तो आप इस चैनल पर विजिट किए हैं तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, और यहाँ पे आपकी सारी जो तैयारी है अच्छे तरीका से जरूर होगी। तो मैं आशा करता हूँ कि आप इस चैनल पर आए हैं तो जरूर आप इस पूरा लेक्चर को जरूर देखिएगा। इसी से अगर पूरा लेक्चर को नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे सारे वीडियो पड़ा हुआ है, उस वीडियो को जरूर देखिए। वो जितने सारे वीडियो हैं आपके लिए बहुत हेल्पफुल है, फायदेमंद है। तो आइए हम लोग बिना देर के हुए प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला प्रश्न कह रहा है कि अमोनिया साइनाइड क्या है। बहुत अच्छा प्रश्न है। एक दिया है यूरिया है, बी में सीमेंट, सी में चौक और डी में इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ये सही हो रहा है दोस्तों। अमोनिया साइनाइड जो है एक यूरिया है। ओके, अमोनिया साइनाइड क्या है? तो अमोनिया साइनाइड एक यूरिया है। यह जो होता है अमोनिया साइनाइड एक अकार्बनिक यौगिक भी है। या अगर यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, अगर चार विकल्प में यूरिया को हटाकर यहाँ पे कर देगा अकार्बनिक यौगिक, तो आपको अकार्बनिक यौगिक को ही टिक करना पड़ेगा, क्योंकि अमोनिया जो है एक अकार्बनिक यौगिक भी है। ओके, अब इसका सूत्र क्या होता है? तो इसका सूत्र होता है C H four N two O होता है। अकार्बनिक यौगिक है, इसका सूत्र C H four N two O होता है। यह जो है अमोनिया साइनाइड एक रंगहीन ठोस नमक भी है। इस चीज को भी याद करना होगा, एक रंगहीन ठोस नमक भी है। ओके, अमोनिया साइनाइड का खोज किसने किया था? इसका खोज किसने किया था? यह भी प्रश्न अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है। तो इसका जो खोज किया गया था फ्रेडरिक ओहलर के द्वारा खोज किया गया था। डायरेक्ट बताते हैं, फ्रेडरिक ओहलर के द्वारा 1828 में इसका खोज किया गया था, अमोनिया साइनाइड का खोज किया गया था। आप चित्र में यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इतना सारा आप लोग को जानकारी हो गया। आइए आते हैं दूसरे प्रश्न पे।
यहाँ पे जो दूसरा प्रश्न कर रहा है कि तड़ित जो है किस चक्र से संबंधित है। तड़ित के मतलब होता है आकाशीय बिजली, जो आकाश से बिजली पृथ्वी पर गिरती है उसी को तड़ित कहा जाता है। आप यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं। सारे प्रश्नों को मैं आप लोग चित्रात्मक तरीके से कराएंगे जिससे आपको बेहतरीन तरीका से समझ में आ जाएगा। N2 हो जाएगा, O2 हो जाएगा, CO2 हो जाएगा और H2O हो जाएगा। ये तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो है नाइट्रोजन है, ये क्या है, ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन हो जाएगा। ऑक्सीजन का जो संकेत होता है O2 होता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, ये कार्बन डाइऑक्साइड है। और इसके बाद ये जो हो जाएगा जल हो जाएगा। ओके, सारा का मैंने हिंदी बता दिया। अब तड़ित किससे संबंधित है, तो ये नाइट्रोजन से संबंधित है। ऑप्शन जो ए हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। अब इसका रहा बात कि इसकी खोज किसने के द्वारा किया गया था, इसका खोज किसके द्वारा किया गया था, तो इसका खोज जो है बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा खोज किया गया था। इस चीज को भी आपको याद करना होगा, बेंजामिन फ्रैंकलिन के द्वारा सत्रह सौ उनचास में इसका खोज किया गया था। तड़ित के बारे में बताते हैं ये होता क्या है। तो देखिए दोस्तों मित्रों, ये जो है आकाशीय बिजली है। वायुमंडल में अगर जो विद्युत आवेश का डिस्चार्ज होना, डिस्चार्ज होना या उससे उत्पन्न कड़कड़ाहट को ही हम तड़ित कहते हैं। तो इतना आप लोग का क्लियर हो गया। आगे आते हैं प्रश्न संख्या तीन पर। देखिए यहाँ पे जो तीन नंबर जो प्रश्न कर रहा है कि मानक तापमान और दाब पर किसी द्रव की मात्रा प्रति इकाई आयतन क्या कहलाता है। बहुत अच्छा प्रश्न है। यह है कि आपेक्षिक भार, बी द्रव्यमान घनत्व, सी आपेक्षिक घनत्व और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन जो बी हो रहा है ये बिल्कुल सही होगा, द्रव्यमान घनत्व। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो चित्र में डेंसिटी फॉर्म, डेंसिटी का मतलब होता है द्रव्यमान, और द्रव्यमान बराबर जो फॉर्मूला होता है मास जिसको हम कहते हैं, ठीक है, द्रव्यमान। तो यहाँ पे देखिए द्रव्यमान तो हो गया, द्रव्यमान घनत्व है, ये घन, ये तो जिसको इंग्लिश में मास कहा जाता है। अगर हम घनत्व की बात करें कि घनत्व बराबर क्या होता है, तो घनत्व, घनत्व बराबर जो होता है द्रव्यमान बाटा में होता है आयतन। द्रव्यमान बाटा में क्या हो गया, आयतन हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये चीज हो गया, ठीक है। अब रहा बात कि द्रव्यमान घनत्व होता क्या है, तो द्रव्यमान घनत्व जो है वह किसी भी पदार्थ या सामग्री या किसी भी वस्तु के इकाई के आयतन के द्रव्यमानों को निरूपित करता है, उसी को हम द्रव्यमान घनत्व कहते हैं। इसका एसआई मात्रक जरूर आपके ध्यान पर होना चाहिए कि इस, इसका एसआई मात्रक क्या होता है। इसका एसआई मात्रक केजी प्रति मीटर क्यूब होता है। इसको जरूर आपको याद करना होगा। ओके, आइए देखिए प्रश्न संख्या आते हैं चौथा। देखिए ये प्रश्न जो है इतिहास से संबंधित है। चौथा जो प्रश्न लिया गया कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस काल को भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। बहुत अच्छा प्रश्न है ये। भारत का स्वर्ण युग कौन से काल को कहा जाता है, ये प्रश्न कह रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप चित्र में देखे होंगे और तुरंत आपके ध्यान में प्रश्न का उत्तर आ गया होगा कि सर यहाँ पे गुप्त काल सही होगा। तो आपने जरूर सही पकड़ा है कि यहाँ पे जो ऑप्शन ए हो रहा है ये गुप्त काल बिल्कुल सही हो रहा है, आपने सही पकड़ा है। अब यहाँ पे रहा बात कि गुप्त काल तो सही है, ये से भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है, लेकिन गुप्त काल का जो, जो गुप्त काल है जिसको हम गुप्त वंश भी कहते हैं, ये तो काल हो गया, गुप्त वंश भी कहा जाता है। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? तो गुप्त वंश के संस्थापक श्री गुप्त थे। इस चीज को आपको जरूर ध्यान देना होगा, ठीक है, श्री गुप्त थे। गुप्त काल की भाषा क्या थी, इसको भी प्रश्न पूछा जाता है कि इसकी भाषा क्या थी, गुप्त काल की भाषा क्या थी। तो गुप्त काल की जो भाषा थी, भाषा जो थी वह स्थानीय भाषा थी, जैसे कह सकते हैं संस्कृत काल की जो आधिकारिक भाषा थी, यहाँ पे जो है इनकी जो भाषा थी संस्कृति, संस्कृत गुप्त काल की आधिकारिक भाषा थी। इस चीज को आपको ध्यान देना होगा, संस्कृत जो थी वह गुप्त काल की आधिकारिक भाषा थी। ओके, कितना सारा आप लोग को जानकारी हो गया। और जो यहाँ पे गुप्त राजवंश है वो या कहते कह सकते हैं गुप्त साम्राज्य, वह प्राचीन भारत का एक हिंदू साम्राज्य हुआ करता था, जिसमें संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप पर शासन किया करता था, जितने सारे इसमें शासक थे। तो इसे हम इतिहासकारों द्वारा इस अवधि को भारत का स्वर्ण युग भी माना गया है। कौन से काल को? तो गुप्त काल को, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं हम लोग, अगला प्रश्न देखिए, पांच प्रश्न बहुत बेहतरीन प्रश्नों के लिए है। पांच नंबर, पांच जो प्रश्न करे कि यथार्थ दाब, यहाँ पे यथार्थ दाब निम्नलिखित के बराबर होता है। यथार्थ जो दाब होता है वह किसके बराबर होता है? ए विकल्प में दिया है गेज दाब प्लस वायुमंडलीय दाब, बी करे कि गेज दाब माइनस दिया गया है, इस चीज को भी ध्यान रखना होगा, वायुमंडलीय दाब। सी करे कि वायुमंडलीय दाब माइनस गेज दाब, और डी में गेज दाब और निर्वात दाब। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है? तो ऑप्शन ए जो है ये सही हो रहा है, यथार्थ दाब पूछा गया है, यथार्थ दाब पूछा गया है। तो यहाँ पे गेज प्लस वायुमंडलीय दाब ये बिल्कुल सही हो रहा है। अब रही बात कि गेज दाब ये होता क्या है, ये गेज आपको ध्यान में ये आ गया होगा कि गेज दाब है क्या सर, आप इसके बारे में बता दीजिए।
तो गेज दाब आपको हम बताते हैं कि किसी भी बिंदु पर लगने वाले दाब को हम गेज दाब कहते हैं। कोई भी बिंदु है, कोई भी पॉइंट है, अगर उस पर कोई बल लगता है, लगने बल नहीं दाब लगता है, उसी को हम क्या कहते हैं, गेज दाब कहते हैं। इसका सूत्र क्या होता है? तो देखिए गेज दाब का मतलब होता है दाब, सीधा सीधी बात है, दाब होता है। ओके, और दाब जो होता है एक अदिश राशि है। दाब क्या है? दाब जो है एक अदिश राशि है। ओके, इस चीज को भी ध्यान रखना होगा। और दाब का जो एसआई मात्रक होता है ये पास्कल होता है। दाब का एसआई मात्रक क्या है? इसका पास्कल है। और इसका कह सकते हैं कि जो इसका सूत्र होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। न्यूटन आप प्रति का मतलब बाटा में होता है और मीटर स्क्वायर होता है। इस चीज को भी आपको ध्यान रखना होगा। एसआई मात्रक पास्कल होता है, सूत्र जो होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। ओके, इतना क्लियर हो गया। और यहाँ पे एक बात और आ गया है कि ये गेज दाब था, बिल्कुल तर, अच्छे तरीका से आपको समझा दिए। अब रहा बात कि वायुमंडलीय दाब होता क्या है, तो वायुमंडलीय दाब जो है यह पृथ्वी के वायुमंडल में किसी सतह की एक इकाई पर उसमें ऊपर की हवा के वजन द्वारा जो लगाया गया बल होता है उसी को हम वायुमंडलीय दाब कहते हैं। और इसका जो एसआई मात्रक होता है वायुमंडलीय दाब का बार होता है। साथियों क्या होता है? केवल बार होता है। ठीक है, इस चीज को भी आपको ध्यान में रखना होगा। आइए देखते हैं प्रश्न संख्या छह। देखिए बहुत अच्छा प्रश्न लिए हैं। छह जो प्रश्न कराया कि किसी जल निमग्न पृष्ठ पर, निमग्न पृष्ठ पर परिणामी बल जिस बिंदु पर कार्य करता है वह कौन सा मतलब जो है केंद्र कहलाता है। तो ए ऑप्शन दिया है गुरुत्व केंद्र, गंभीरता केंद्र, यहाँ पे दाब केंद्र, यहाँ पे दाच नहीं होगा दाब केंद्र, और डी में उत्प्लावन केंद्र होगा। तो यहाँ पे देखना होगा, देखिए यहाँ पे चित्र में दिया गया है कि ये समुद्र है और ये चाहे कोई पानी मतलब पानी है लिया गया है और इसमें नाव को लिया गया है। तो यही प्रश्न अब आपको देखना होगा, पकड़ना होगा कि यहाँ पे कौन सा विकल्प सही हो रहा है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, क्योंकि प्रश्न के हिसाब से ही पूछा गया कि किसी जल निमग्न पृष्ठ पर जो परिणामी बल होता है वह जिस बिंदु पर कार्य करता है उसे हम उत्प्लावन केंद्र कहते हैं। अब उत्प्लावन केंद्र जो है गया, ये इसका डिफिनीशन अगर बोला जाए, चाहे डिफिनीशन दे देगा तो कैसे हम सही करेंगे। तो कोई भी तरल पदार्थ हो गया जिसमें डूबे हुए निकाय द्वारा विस्थापित तरल पदार्थ के आयतन के गुरुत्वाकर्षण का जो केंद्र होता है उसी को हम उत्प्लावता का केंद्र कहते हैं। जैसे इसका बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे उत्प्लावन बल द्वारा नाव हो जाएगा, जल यानो हो जाएगा, इसका बहुत सारा एग्जाम्पल हो जाएगा, जल यानो हो जाएगा जो नाव होते हैं, गुब्बारों हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल। ये भी प्रश्न पूछ सकता है कि निम्न में से उत्प्लावन जो केंद्र है, चाहे उत्प्लावन उत्प्लावकता का जो बल है, इसमें से कौन सा हो जाएगा। चार विकल्प दिया रहेगा, उसमें से आपको सही तरीका से चुनना होगा जो तैरता है, गुरुत्वाकर्षण करता है। तो देखिए यहाँ पे पानी है, पानी के ऊपर ये जो नाव है तैर रहा है। अगर इसमें थोड़ा सा भी छेद हो जाता है तो पानी भर जाता है और नाव जो है पानी के अंदर डूब जाता है। तो यहाँ पे कौन सा बल काम करता है, तो उत्प्लावता बल काम करता है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं सात, ये देखिए प्रश्न उसी से संबंधित है। सात जो प्रश्न कर है कि उत्प्लावता जो है निम्नलिखित पर कौन सी बातों पर निर्भर करती है, निम्नलिखित में से कौन सी बातों को पर निर्भर करती है। तो ए ऑप्शन का है कि दाब जिसके साथ द्रव विस्थापित होता है, बी कह रहा है कि विस्थापित द्रव का भार, सी द्रव की विस्कासिता और डी में कह रहा है कि द्रव की संपीड्यता। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा क्योंकि विस्थापित द्रव का जो भार होता है वही उत्प्लावकता बल कहा जाता है। अभी अभी जस्ट मैंने आपको बताया है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं आठवां, बहुत अच्छा प्रश्न है ये आठ नंबर जो प्रश्न है ये बहुत अच्छा प्रश्न है आठ नंबर, क्योंकि ये जो प्रश्न है bpsc की जो सेवन फेज का एग्जाम हुआ था उसी में ये प्रश्नों को लिया गया था। ठीक है, सड़सठवां जो हुआ था bpsc का परीक्षा, सेवन फेज तो नहीं है। यहाँ पे प्रश्न आठ का है कि नियत आयतन पर गैस के इकाई द्रव्यमान का तापमान जो है वह वन एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा क्या कहलाती है। यहाँ पे एक परिभाषा पूछा गया है, तो इसको भी याद आपको ध्यान में रखना होगा। परीक्षा में परिभाषा भी पूछ सकता है और वहाँ पे चार विकल्प दिया रहेगा आपको। अगर उस पर, परिभाषा के बारे में नॉलेज है, ज्ञान है, आप जानते हैं उसका उत्तर, तो आप जरूर टिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे कह रहा है कि नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा, नियत दाब पर विशिष्ट ऊष्मा, किलो कैलोरी और डी इनमें से कोई नहीं। तो जरूर आपके ध्यान पे आया होगा कि नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा जो है ये ऑप्शन सही हो रहा है, क्योंकि पूछा गया है कि नियत आयतन पर गैस के इकाई द्रव्यमान का जो टेम्परेचर होता है वह एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। ओके, इतना क्लियर हो गया। आइए अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न संख्या नौ। यहाँ पे जो प्रश्न नौ का है कि सुरक्षा वाल्व का क्या अर्थ है, सुरक्षा वाल्व का क्या अर्थ है। तो ऑप्शन एक दिया है कि बॉयलर के भीतर भाप का दाब जब कार्य चालन दाब से अधिक हो जाए तो भाप को बाहर निकलना होता है। जैसे हम कह सकते हैं, जैसे मम्मी जो है, चाहे बहुत सारी इसमें बहनें भी शामिल होगी जो खाना बनाती होगी, तो अगर खाना बनता है तो उसके अंदर जो पानी हम लोग गर्म करते हैं तो उसमें बहुत सारा भाप उत्पन्न होता है।
तो यहाँ पे यहाँ पे अगर उसमें से हम थोड़ा सा उस जो ढक्कन को हम हटा देते हैं तो उस भाप जो है बाहर आने लगता है। वहाँ पे दाब देखते हैं कि अगर उस बर्तन के अंदर दाब जो है बहुत अधिक हो जाता है भाप, तो वो बर्तन धीरे धीरे ऊपर उठना चालू कर देता है। वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है। बी कह रहा है कि बॉयलर के भीतर जल स्तर इंगित करना, सी कह रहा है कि भाप बॉयलर के भीतर भाप का दाब बढ़ा मापना, इनमें से कोई नहीं। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही है, क्योंकि बॉयलर के भीतर भाप का दाब जब कार्यचालन दाब से अधिक हो जाता है तो भाप को बाहर निकलना होता है। ओके, ये बिल्कुल सही हो गया। आगे देखिए प्रश्न आते हैं अगला दस नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे देखिए दस नंबर जो प्रश्न कह रहा है कि भारत के लोकसभा और राज्यसभा में क्रमशः कितने सदस्य मनोनीत किए जा सकते हैं, कितने सदस्यों को मनोनीत किए जा सकते हैं। ऑप्शन ए दिया है कि दो और बारह, बी करे कि बारह और दो, सी ऑप्शन केवल दो और दो और डी करे बारह और बारह। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, दो और बारह। देखिए साथियों यहाँ पे कभी कभार जो होता है केवल बारह भी दिया रहता है और नहीं तो दो देगा तो साथ में बारह जरूर देगा, नहीं तो कहीं कहीं बारह तेरह अगर चौदह और सोलह का देगा। तो इसमें से आप किसको टिक करिएगा, तो आप इसमें से बारह को ही टिक करिएगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन ए ए हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि राज्यसभा और लोकसभा में यहाँ पे तो लोकसभा दिया गया है और राज्यसभा दोनों चीज दिया गया है। कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है यही बात जो है प्रश्न में पूछा गया है। तो संसद में लोकसभा जो लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस जो सीट है ये आपको मालूम है, तो राज्यसभा में कितना हो जाएगा, तो राज्यसभा में दो सौ पैंतालीस है, राज्यसभा में दो सौ पैंतालीस है। इसी ये सब जो है इसी में साहित्य, कला, विज्ञान और समाज सेवा के विभिन्न क्षेत्रों की विशेषज्ञता से बारह नामांकित जो व्यक्ति इसमें शामिल किए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर जो ए हो रहा है यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा। राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है छः वर्ष का होता है। कितने वर्ष का होता है? छः वर्ष का होता है। कुल कितनी सीटें होती है? तो कुल अढ़ाई सौ सीटें होती है। इसमें से दो सौ अड़तीस जो होते हैं निर्वाचित होती है, दो सौ अड़तीस निर्वाचित होती है। और जो जबकि बारह सदस्य होते हैं वह भारत जिस इसमें बारह जो सदस्य होते हैं वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा उसको मनोनीत किया जाता है। और लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वह पाँच वर्ष का होता है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है ये छः वर्ष का होता है। ठीक है, आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा। आगे देखिए प्रश्न आते हैं ग्यारह, बहुत अच्छा चित्र है। ग्यारह प्रश्न है कि अकबर के समय में कहाँ के उज्जैनी राजा दलपत, यहाँ पे दिया गया है उज्जैनी राजा दलपत शाही में विद्रोह किया था।
इनका पूरा नाम उज्जैनी राजा दलपत शाही था। ये जो है कहाँ विद्रोह किए थे, अकबर के समय का पूछ रहा है। पटना शहर में, जगदीशपुर शहर में कि हाजीपुर में, कि इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, जगदीशपुर। अकबर के समय में ये जो उज्जैनी राजा दलपत शाही थे, इन्होंने जगदीशपुर में जो है विद्रोह किया था, आंदोलन चलाया था। यहाँ पे यही थे, आप फिगर में देख सकते हैं। जो यहाँ पे आपको बताते हैं कि जो दलपत जो शाह था, इसका पूरा नाम है दलपत शाह। ये गड्ढा साम्राज्य का उनचासवां शासक था। कौन सा साम्राज्य था? तो गड्ढा, यहाँ पे लिख देते हैं गड्ढा जो है इस साम्राज्य का उनचासवां शासक था। ओके, यहाँ पे जो राजा दलपत हैं, इसके भी बारे में देखिए, इसका एक छोटा सा शासनकाल हुआ करता था और इसकी जो मृत्यु है, उज्जैनी राजा की मृत्यु, ये 1550 में हुआ था। 1550 में इनका मृत्यु हो गया था। इनकी जो पत्नी का राम, जो नाम था रानी दुर्गावती था। और जब इनका मृत्यु हुआ तो रानी दुर्गावती के हाथों में अपना जितने सारा राज्य था उसको सौंप दिए। उनके, इनके पुत्र भी थे जिनका नाम वीर नारायण था। ठीक है, तो इतना चीज जरूर आपको ध्यान में याद हो गया होगा। आगे देखिए प्रश्न आते हैं बारह। देखिए साथियों, ध्यान से प्रश्नों को सुनिएगा, आपके दिमाग में प्रश्न चले जाएंगे और याद भी अच्छे तरीका से हो जाएगा। बारह यहाँ पे जो प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद, आर्टिकल से प्रश्न आ गया, राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है। अनुच्छेद 360, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, अनुच्छेद तीन सौ बासठ और अनुच्छेद तीन सौ जो हो जाएगा तिरसठ। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ये सही हो रहा है। राष्ट्रपति के महाभियोग से जो है संबंधित कौन सा आर्टिकल है, तो अनुच्छेद तीन सौ इकसठ है। क्योंकि इसमें इस अगर बात किया जाए आर्टिकल एक सौ, आर्टिकल इकसठ के अनुसार यदि राष्ट्रपति पर संविधान का अगर आरोप लगा दिया जाए तो उसके खिलाफ जो है महा, महाभियोग लाया जा सकता है। ठीक है, और इस चीज को जो महाभियोग लगा है, इस चीज को लोकसभा और राज्यसभा दोनों में, राज्यसभा और लोकसभा दोनों में इसको पेश किया जाता है। महाभियोग पेश करने के लिए सदन में, महाभियोग पेश करने के लिए सदन में कम से कम पच्चीस प्रतिशत सदस्यों की जो हस्ताक्षर जरूरी होता है। इसे पारित करने के लिए सदन जो है दो तिहाई सदस्यों की बहुमत को स्वीकार करता है। ये जो है आर्टिकल इकसठ कहता है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं तेरह। देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है। तेरह प्रश्न है कि बिहार को सर्वप्रथम अपने साम्राज्य में मिलाने वाला मुगल शासक कौन था? अकबर, जहांगीर, हुमायूं और बाबर। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो रहा है। ये देख सकते हैं चित्र में, ये जो है अकबर साहेब हैं। कौन है? अकबर साहेब हैं। क्योंकि बिहार को सर्वप्रथम अपने साम्राज्य में मिलाने वाले जो मुगल शासक हैं वह थे अकबर। और अकबर जो थे इनका जन्म जो हुआ था ये बता देते हैं पंद्रह सौ पचहत्तर से पंद्रह सौ पचहत्तर से लगभग कह सकते हैं छिहत्तर। इनका जो है इन ये जो थे बंगाल के बाहर को अपने साम्राज्य के अधीन कर लिए थे पंद्रह सौ पचहत्तर से छिहत्तर। ठीक है, ये जो थे बंगाल को बिहार, बंगाल के बिहार को अपने साम्राज्य के अधीन कर लिए थे। अकबर, अकबर कौन किए थे? तो अकबर किए थे। इसके बाद देखिए प्रश्न चौदह। चौदह प्रश्न करें कि मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी? बहुत अच्छा प्रश्न है। पाटलिपुत्र, वैशाली, इंद्रप्रस्थ और कुशीनगर। तो मौर्य साम्राज्य की जो राजधानी थी वह ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो रहा है, पाटलिपुत्र थी। और जो मौर्य साम्राज्य का समय है इसको भी ध्यान रखिएगा, 321 से लेकर 185 ईसा पूर्व है। 321 से लेकर 185 ईसा पूर्व है। पाटलिपुत्र जो है मौर्य साम्राज्य की राजधानी है। पाटलिपुत्र जो है मौर्य साम्राज्य की राजधानी है। ओके, और यहाँ पे जो होगा चंद्रगुप्त मौर्य जो है, ये चंद्रगुप्त मौर्य यह मौर्य वंश का संस्थापक दिया। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? जो चंद्रगुप्त मौर्य। ओके, और इसको भी थोड़ा सा वैशाली जो है, वैशाली महाजनपद की राजधानी थी। मैंने पीछे के लेक्चर में इसके बारे में जरूर बताए थे। वैशाली महाजनपद की राजधानी थी। इंद्रप्रस्थ क्या है? ये तो पांडवों की राजधानी है। इंद्रप्रस्थ क्या है? यह पांडवों की राजधानी है। देखिए सारे प्रश्नों को मैं डिटेल से बता देते हैं। कुशीनगर क्या है? कुशीनगर जो है मत गणना की राजधानी है। किसकी राजधानी है? तो मत गणराज्य, ओह माफ कीजिएगा, मत गणराज्य की राजधानी है। ओके, इतना सारा आप लोग को क्लियर हो गया। वैशाली महाजनपद की राजधानी है, इंद्रप्रस्थ पांडवों की राजधानी हो जाएगा, कुशीनगर मत गणराज्य की राजधानी हो जाएगा, और जो मौर्य साम्राज्य है ये पाटलिपुत्र की राजधानी हो जाएगा। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं पंद्रह। यहाँ पे जो पंद्रह प्रश्न करे कि सिंधु घाटी सभ्यता युग की सभ्यता कैसी थी, कौन था? तो चांदी, दिन, सोना, कांस्य। तो यहाँ पे डी ऑप्शन यह सही होगा, कांस्य था। सिंधु घाटी सभ्यता जो है कांस्य युगीन सभ्यता मानी जाती है, कांस्य युगीन सभ्यता मानी जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे कांस्य ऑप्शन जो हो गया ये सही हो गया। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न आते हैं सोलह। सोलह जो यहाँ पे प्रश्न है कि वैदिक श्लोकों के मुख्य संग्रह क्या कहलाते थे? वैदिक जो श्लोक होते थे पहले के, उनके जो मुख्य संग्रह हैं वह वह क्या कहलाते थे? सूत्र कहलाते थे, पद कहलाते थे कि संहिता कहलाते थे कि मुख कहलाते थे?
तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, संहिता कहलाते थे। वैदिक श्लोकों के जो मुख्य संग्रह थे वह क्या कहलाते थे? संहिता कहलाते थे। ओके, जो वैदिक भजनों के जो यह भी भजन वही श्लोक बुलाया जाता है, मुख्य संग्रह को संहिता कहा जाता है, क्योंकि ऋग्वेद संहिता सबसे पुराना भारतीय ग्रंथ माना जाता है। जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद यह भारतीय का सबसे पुराना भारतीय ग्रंथ माना जाता है। ठीक है, यह जो है इसमें कितने छंद का संग्रह है, तो इसमें जो है वैदिक श्लोक में ऋग्वेद वही कह सकते हैं दस हजार छह सौ, दस हजार छह सौ श्लोक छंदों का संग्रह माना जाता है इसके अंदर है, ऋग्वेद के अंदर। इसको भी याद करिएगा जरूर। ओके, और आगे देखिए प्रश्न पे आते हैं सत्रह प्रश्न पे। यहाँ पे जो सत्रह प्रश्न करा है ये करंट अफेयर से संबंधित है, ये करंट अफेयर्स है, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट निम्न में से किस देश का है? करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। भारत का, जापान का, सिंगापुर का, अफगानिस्तान का। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल सही होगा, माफ कीजिएगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, जापान का है। हेनरी पासपोर्ट सूचकांक 2023 के अनुसार जो अहम बिंदु है ये जो है हेनले पासपोर्ट के अध्यक्ष के द्वारा शुरू किया गया था। और जापान जो है लगातार पांच वर्ष तक, मतलब लगातार पांचवें शीर्ष स्थान प्राप्त किया, पांच वर्ष नहीं पांचवें शीर्ष स्थान प्राप्त किया, लगातार मतलब हमेशा पांचवा शीर्ष स्थान पर आ रहा है। और इसके नागरिक जो हैं एक सौ तिरानवे, इसके जो नागरिक हैं एक सौ तिरानवे देशों की वीजा को प्राप्त कर सकते हैं और मुफ्त यात्रा कर सकते हैं। कितने देश? तो एक सौ तिरानवे देश में वीजा जो है मुफ्त मुफ्त में इनको मिल सकता है और यात्रा कर सकते हैं। तो यही जो है सत्रह प्रश्न था हेनले पासपोर्ट इंडेक्स। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं अठारह प्रश्न। अठारह यहाँ पे जो प्रश्न करा है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 में हिंदी भाषा के लिए बिहार के किस लेखक को पुरस्कार दिया गया है? अजीत आजाद, बद्री नारायण चौधरी, डॉक्टर रत्नेश्वर मिश्र, इनमें से कोई नहीं। तो साहित्य भाषा सम्मान जो पुरस्कार दिया गया है ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन होता है। जब आप हिंदी साहित्य पढ़िएगा तो यहाँ पे इनका जो पूरा नाम है प्रेमघन भी है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। ओके, तो यहाँ पे 2022 में हिंदी भाषा के लिए जो बिहार के जो लेखक हैं बद्री नारायण को जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम, इनको दिया गया है। अब रहा बात कि साहित्य उस अकादमी पुरस्कार कब मतलब क्या चीज पर दिया गया है इनको, तो याद करिएगा इनकी जो कविता है तुमड़ी, इनकी कविता है तुमड़ी, इन्हीं पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2022 में। तुमड़ी कविता पर ही इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है बद्री नारायण चौधरी को। आगे देखिए अगला प्रश्न आते हैं 19, ये भी प्रश्न जो है करंट अफेयर्स का प्रश्न है, वो भी था, पीछे का भी था। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार वर्ष 2023 के लिए विश्व का सबसे खराब पासपोर्ट निम्न में से किस देश का है? इराक का, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, अफगानिस्तान का जो है सबसे खराब पासपोर्ट है, क्योंकि अफगानिस्तान और इराक के पासपोर्ट जो है सबसे कम है। अफगानिस्तान है और इराक, देखिए ऑप्शन में भी दिया गया है इराक, इस दोनों के जो पासपोर्ट हैं बहुत कमजोर हैं। अफगानिस्तान के जो पासपोर्ट धारक हैं ये 27 देशों में, कितने देशों में दोस्तों, कि 27 देशों में वीजा जो है मुफ्त यात्रा कर सकते हैं। आप पीछे के लेक्चर में देखें उसमें कितने देश शामिल थे, तो एक सौ तिरानवे देश था। जापान जो सबसे ज़्यादा मुफ्त यात्रा करा सकता है वीजा से, तो जापान बिल्कुल सही था। और ये अफगानिस्तान जो हो रहा है ये 27 देशों का मुफ्त में यात्रा करा सकता है और वीजा मुफ्त में दे सकता है, ठीक है। जैसे सूडान, बांग्लादेश, नेपाल, उत्तरी कोरिया, सोमालिया, पाकिस्तान भी इससे और जो है खराब प्रदर्शन कर रहे हैं और इससे और ये सारे जो देश का नाम अभी बताए हैं ये सारे देश इससे नीचे हैं। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं, अगला प्रश्न 20 नंबर। यहाँ पे 20 प्रश्न करा है कि सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस पर भारत और यूनाइटेड किंगडम ने युवा पेशेवर योजना, जिसको वाईपीएस भी कहा जाता है, इसके तहत कुल कितने डिग्री नागरिकों को 18 से 30 वर्ष की आयु में एक दूसरे के देशों में रहने एवं कार्य करने हेतु दो वर्ष की अवधि के लिए अनुमति दी जाने की व्यवस्था की गई है। तो कितना दिया गया है यहाँ पे, 2000, 3000, 4000 और 5000। तो ऑप्शन यहाँ पे बी बिल्कुल सही है, 3000 दिया गया है, क्योंकि 3000 डिग्री धारकों को, जिसमें से उनकी आयु जो उम्र है 18 से 30 वर्ष है, इनको एक दूसरे के देश में रहने और कार्य करने के लिए दो साल की अवधि के लिए इनको अनुमति दिया गया है। कितने धारकों को? तो 30,000 डिग्री धारकों को। ओके, माफ कीजिएगा 3000, कितने? तो 3000। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं 21। यहाँ पे 21 जो प्रश्न करा है कि भारत स्टार्टअप्स के लिए हॉट स्पॉट के रूप में उभरने के लिए कुल कितने यूनिकॉर्न के साथ दुनिया का तीसरा और सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है? तो यहाँ पे ए में दिया है 100 यूनिकॉर्न, बी में 102, सी में 105 और डी में 108। तो दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, 108 यूनिकॉर्न जरूर याद करिएगा। कितना? 108 यूनिकॉर्न जरूर याद करिएगा।
ठीक है, क्योंकि भारत स्टार्टअप इकोसिस्टम और यूनिकॉर्न की जो संख्या के मामले में विश्व स्तर में तीसरे स्थान पर है। जो भारत हम लोग का जो देश है ये कितने स्थान पर है? तो ती, तीसरे स्थान पर है, तीसरे स्थान पर है। और ताजा आंकड़ों के अनुसार अगर बात करें तो वर्तमान में 105 यूनिकॉर्न है, वर्तमान में 105 यूनिकॉर्न है और जिसमें से 44 यूनिकॉर्न 2021 में और उन्नीस यूनि उन्नीस यूनिकॉर्न जो है 2022 में बने हैं। तो यहाँ पे तो 108 हमने सही कर दिया, लेकिन अगर ताज़ा आंकड़ा के अनुसार बात करा जाए तो 105 ही यहाँ पे सही होना चाहिए दोस्तों। हमने यहाँ पे 108 कर लिए हैं, लेकिन ताज़ा आंकड़ा जो वर्तमान की स्थिति के अनुसार बात किया जाए तो 105 होगा ताज़ा आंकड़ा के अनुसार। अगर अभी अगर चेंज हुआ है तो 108 हो जाएगा, कुछ इसमें चेंज हुआ होगा तो अभी 108 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो ये प्रश्न लिए हैं 2023 का जनवरी का प्रश्न है, करंट अफेयर्स का। ओके, आगे देखिए प्रश्न अगला आते हैं। यहाँ पे जो प्रश्न 22 का है कि गुप्त वंश का प्रथम राजा कौन था, बहुत अच्छा प्रश्न है। चंद्रगुप्त प्रथम, स्कंदगुप्त, श्रीगुप्त और समुद्रगुप्त। अभी अभी हमने जस्ट बताया है आपको गुप्त वंश का जो राजा था वह श्रीगुप्त था। यहाँ पे आप चित्र में देख सकते हैं ये जो हैं ये श्रीगुप्त हैं, कितने अच्छे हैं देख लेते हैं आप। ये पहला गुप्त शासक था श्रीगुप्त, ठीक है, और ये जो था गुप्त वंश का संस्थापक था। और श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी भी पूछा जाता है, इनका जो उत्तराधिकारी था ये कौन था, श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? तो घटोत्कच जरूर याद करिएगा साथियों ना, घटोत्कच जो था, घटोत्कच ये इनका उत्तराधिकारी था, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं तेईस नंबर। तेईस जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि किसी मुगल शासक के शासनकाल में खोखरा देश, जिसको हम छोटा नागपुर के नाम से जानते हैं, की विजय संपन्न हुई थी, अकबर के द्वारा, जहांगीर, शाहजहां की औरंगजेब के द्वारा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो रहा है जहांगीर। आप यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं ये जहांगीर साहब हैं। जहांगीर, जहांगीर जो था वह अकबर का ज्येष्ठ पुत्र था। और मुराद और दानियाल, मुराद और दानियाल ये इनके छोटे भाई थे। अकबर जो था, माफ कीजिएगा, जहांगीर जो था वह अकबर का ज्येष्ठ पुत्र था। इनके दो जो थे भाई थे छोटे छोटे, एक मुराद एक दानियाल था। मुराद और दानियाल के पिता जीवन में शराब पीने की वजह से मर गए थे। इन दोनों के जो पिता थे शराब पीने की वजह से मर गए थे। और वहां पे जो जहांगीर का प्रथम विवाह हुआ था पंद्रह सौ पचासी में, पंद्रह सौ पचासी में मानबाई से हुआ था। किससे हुआ था? तो पंद्रह सौ पचासी में मानबाई से जहांगीर का प्रथम विवाह हुआ था, जो आमेर के राजा भगवान दास की पुत्री और मानसिंह की क्या थी, बहन थी। उसके बाद दूसरा विवाह मारवाड़ा के दोनों दो विवाह हुआ था। मारवाड़ा के जो मारवाड़ा की जो राजा उदय सिंह की पुत्री जो है जगत गोसाई, इनकी पुत्री कौन है? जगत गोसाई, उन्हीं के साथ जो है इनका शादी हुआ था दूसरा। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं चौबीस। चौबीस यहाँ पे जो प्रश्न कर रहा है कि कालिदास को दो नाटक कौन कौन से हैं? कालिदास के दो नाटक कौन कौन से? रघुवंशम और किरातार्जुनीय, कुमार संभव और रघुवंशम, मालती माधव कुमार संभव, पंचतंत्र और रघुवंशम। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, कुमार संभव और रघुवंशम जो है ये कालिदास की रचना है, दो नाटक हैं। कालिदास जो है प्राचीन संस्कृत के कवि माने जाते हैं। उन्होंने अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभव, रघुवंशम, ऋतु संहार जैसे प्रसिद्ध कविताओं की रचना किए हैं कालिदास। ओके, इसके बाद देखिए 25 प्रश्न करें कि औरंगजेब के शासनकाल में बिहार में सरकार जो परमंडल की संख्या कितना था? 6, 7, 8, 10। तो कितने थे परमंडलों की संख्या? तो 8 थे। कितने थे? तो 8 थे। इसके बाद देखिए 26 प्रश्न जो है करें कि ग्रीक राजपूत डेमोचेटस किसके काल में रहा? बिंदुसार के, अशोक के, चंद्रगुप्त के कि सिमुक के? तो यहाँ पे ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि ग्रीक राजपूत डेमोचेटस जो था वह सिमुक के शासनकाल में रहा था और बिंदुसार जो था, हाँ यहाँ पे साथियों थोड़ा सा याद ध्यान दीजिएगा, ग्रीक राजपूत डेमोचेट्स कह रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन हमको यहाँ पे कंफ्यूजन लग रहा है, डी गलत लग रहा है। यहाँ पे हम लोग ए ऑप्शन को सही करते हैं बिंदुसार, क्योंकि बिंदुसार जो थे चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी थे। तो ग्रीक राजपूत पूछा गया है डोमोचेटस किसके काल में रहा था, तो बिंदुसार के। ऑप्शन यहाँ पे ए सही होगा। कभी-कभी माइंड डिस्टर्ब हो जाता है जिसकी वजह से ऑप्शन गलत हो जाते हैं, तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है। 27 प्रश्नों को देखिए, 27 जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से किस अभिलेख में रेशम बुनकरों की श्रेणी का उल्लेख मिलता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये अभिलेख है, पहले जो इतिहास में ऐसे ही अभिलेख होते थे, आप देख सकते हैं। ए में प्रयाग प्रशस्ति, जूनागढ़ अभिलेख, भीतरी अभिलेख और मंदसौर अभिलेख। डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है, मंदसौर अभिलेख, ठीक है, क्योंकि मंदसौर जो शिलालेख है इसमें कुमार गुप्त के पूरी पृथ्वी पर शासन करने का उल्लेख किया गया है। कौन से अभिलेख में? तो मंदसौर अभिलेख में। किसका? तो कुमार गुप्त। कुमार गुप्त ने जहां जहां शासन किया है इस अभिलेख में उनकी सारे चीज को वर्णन किया गया है अच्छे तरीका से। और इसमें बहुत सारी कई रेशम बुनकरों की जो लाता है से दासपुर में प्रवास करने का उल्लेख भी इसमें मिलता है। कुछ नए नए चीज भी इसमें मिलते हैं। आगे देखिए प्रश्न आते हैं 28।
अट्ठाईस यहाँ पे जो प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से किसने कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री में पाषाण, कांस्य एवं लौह युग का त्रियुगीय त्रि, त्रियुगीय विभाजन किया है? चाइल्ड ने, थॉम्सन ने, लुबाक ने कि टेलर ने? तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, थॉम्सन ने किया है। किसने किया है? तो थॉम्सन ने किया है। ओके, इसके बाद देखिए प्रश्न उनतीस। उनतीस जो प्रश्न है कि गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति कौन था? तो यहाँ पे सुभद्र जो हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। अंतिम व्यक्ति कौन था बौद्ध धर्म द्वारा, गौतम बुद्ध द्वारा? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो रहा है, सुभद्र। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न संख्या तीस। यहाँ पे जो तीस प्रश्न है कि सम्राट अशोक का एकमात्र उत्तीर्ण उत्कीर्ण शिला रूप चित्र कहाँ पर पाया जाता है? सांची में, अमरावती में, अजंता में कि कगनहली में? तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, कगनहली में जो है ये सम्राट अशोक का एकमात्र जो उत्कीर्ण शिला रूप चित्र है वह कगनहली में पाया जाता है। तो ये मैंने तीस, तीस प्रश्नों को लिए थे, तीस प्रश्नों को अच्छे तरीका से कराएं, आपको समझाएं सारे प्रश्नों को। तो ये क्लास आपको कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताइएगा, और इस चैनल पर विजिट किए हैं तो जरूर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। ओके, तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।